राधे राधे। divya channel के माध्यम से आज के पावन ekadashi को श्रवण करने के लिए जो भी श्रोता बैठे हैं उन सभी को ekadashi की राम राम। आज की ekadashi है वरूथिनी एकादशी। वरूथ का अर्थ होता है समूह। पापों के समूह को नाश करने वाली जो ekadashi है उसका नाम है वरूथिनी एकादशी। देखिए, ekadashi पर व्रत करना चाहिए। व्रत में भी दो प्रकार के व्रत हैं। एक व्रत है बाह्य और एक व्रत है अंतः। अंतःकरण का व्रत और बाह्य व्रत, अर्थात अंतःकरण की समस्त दुर्बलताओं का त्याग कर देना ही यह एक ekadashi का व्रत हुआ। और हमारी पांच ज्ञानेंद्री, पांच कर्मेंद्री, इनको नियंत्रण में रखना, मन सहित इन सभी दसों इंद्रियों को नियंत्रण में रखना, ये हमारा बाह्य व्रत हुआ। पूर्व काल में राजा मानधाता आदि अनेक राजा हुए जिन्होंने इस व्रत के प्रभाव से मोक्ष पद को भी प्राप्त किया। और घुंघुमार आदि पापात्मा हुए जिन्होंने इसी व्रत के प्रभाव से अपने पापों के समूह को नष्ट किया। कुछ चीजों का इसमें त्याग कर देना चाहिए। ekadashi से एक दिन पहले अर्थात दशमी की रात को ही उड़द, मूंग, चना, शाक, कोदों, शहद, परान्न, दो बार भोजन, सहवास और क्रोध, इन दसों वस्तुओं का त्याग कर देना चाहिए। दूसरे का अन्न भी नहीं खाना है। और ग्यारह चीजों का भी परित्याग करना चाहिए। कौन कौन सी चीजें हैं? जुआ खेलना, दिन में सोना, साथ ही तमाकू खाना किंवा पान खाना, सहवास करना, क्रोध करना, हिंसा करना आदि दस वस्तुओं का मन से भी परित्याग कर देना चाहिए। तब हमारी इस ekadashi का साफल्य होगा। देखिए, एक मजदूर जब मजदूरी करता है किसी भी कारखाने में, किसी भी कंपनी में, तो हफ्ते में एक बार तो उसे छुट्टी मिलती है। ऐसे ही हमारी इंद्रियां, जो हमारी पाचन शक्ति है, जहां पर सब कुछ पचता है, वह भी तो काम कर रही है।
तो एक पंक्ति है, मैं आपको सुनाता हूं। जैसे मजदूर करे मजूरी, उसे हफ्ते में एक दिन आराम चाहिए। जैसे मजदूर करे मजदूरी, उसको उसको हफ्ते में एक दिन आराम चाहिए, वैसे ही हमारी इन एकादश इंद्रियों को भी हफ्ते में थोड़ा सा आराम चाहिए, बल्कि महीने में थोड़ा सा आराम चाहिए। कितना? बोले महीने में दो बार ekadashi आती है अनुराग, महीने में दो बार ekadashi आती है अनुराग, तो इसीलिए कम से कम दो बार ही सही अन्नाहार का विराम चाहिए। हमें अन्न नहीं खाना चाहिए, जिससे इन इंद्रियों को भी थोड़ा राहत मिल सके। वरूथिनी एकादशी आप सबके पापों को नष्ट करने वाली ekadashi हो। देखिए, हाथी, घोड़ा, तिल, सुवर्ण, कन्यादान, विद्यादान, ये सब उत्तरोत्तर उत्तरोत्तर दान है, एक से एक बढ़कर दान है। लेकिन ये सारे दान मिलकर के भी वरूथिनी एकादशी के फल की बराबरी नहीं कर सकते हैं। तो आप सोचिए वरूथिनी एकादशी का फल कितना ऊंचा होगा। तो आप सभी के लिए मैं कहना चाहूँगा, ekadashi अवश्य करें। ये ekadashi महारानी वरूथिनी एकादशी हम सब के लिए कल्याणकारी हो, हमारे पापों को नष्ट करके, हमारे पापों के अंधकार को नष्ट करके जीवन में पुण्यों का सूर्य उदय करे। इसी के साथ में आपको वरूथिनी एकादशी की अनंत अनंत मंगल कामनाएं, शुभकामनाएं। राधे राधे।